उसके बाद आप इसी के अंदर section B में 5th A पे आईएं तो उसके अंदर है explain the emerging challenges in establishing gender equality in informal sector तो इसके अंदर भी पहले questions आ रखे हैं तो इसके अंदर 2010 के अंदर question था कि write a short note on feminization of labor in informal sector तो अगर आपके पास ऐसा question है already यह देखी आपको question था कि informal sector के अंदर labor का feminization हो रहा है it means women का number वहाँ बढ़ रहा है तो अगर यह चीज है कि वहाँ पर feminization हो रहा है तो you should be concerned कि वहाँ पर उनके क्या challenges होंगे plus उन्हें formal economy में लाने के लिए हम क्या steps ले सकते हैं और अगर informal sector में ही women है तो वहाँ पर उन्हें gender equality उनकी opportunities के लिए क्या क्या steps लाए जा सकते हैं तो यह आप PYQs जब कर रहे हैं तो यह नहीं कि आप exact उसी चीज़ को ही कर रहे हैं कि उनकी क्याओ पांटीफ नहीं कि वाँ भान से चुभ इनकी कर रहे हैं